नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel vidhi teria में। दोस्तों मैं हूं advocatemanjeet Tripathi. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बताएंगे कि बैंक आपके किसी भी pension account को फ्रीज नहीं कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे बहुत सारे रिटायरमेंट के बाद लोग होते हैं जो कि pension account पे अपना एक personal loan लेते हैं। देखिए दोस्तों, जहाँ तक सरकारी नौकरी की बात होती है, यह एक प्रकार से सिक्योर्ड नौकरी होती है, लेकिन जो पेंशन होता है वो भी एक प्रकार से सिक्योर्ड होता है। तो ऐसे में जो बैंक होते हैं वह आपको personal loan आसानी से दे देते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ जानकारियाँ नहीं होने की वजह से बैंक ऐसे लोगों को तब परेशान करती है जब वह अपना अकाउंट npa करा लेते हैं, यानी कि वो रीपेमेंट नहीं करते हैं और उनका अकाउंट npa हो जाता है। दोस्तों हम आपको बता दें कि pension account पे जो लोन मिलता है उस लोन में अगर आपने डिफ़ॉल्ट कर दिया है और बैंक ने आपको उसमें परेशान करना शुरू कर दिया है तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको हमेशा ये डर सताता रहता है कि बैंक हमारे उस pension account को फ्रीज न कर दे, लेकिन आज आपके इसी क्वेश्चन को लेकर के हम ये वीडियो बना रहे हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे ऐसे मैसेज आए तो हमने सोचा कि क्यों न इस पर हम वीडियो बनाएं। दोस्तों हम आपको बता दें कि pension account जो होता है वह एक प्रकार से आपके रिटायरमेंट के बाद आपको गवर्नमेंट की तरफ से कुछ एक सहायता की राशि मिलती है। तो गवर्नमेंट की तरफ से जो फंड्स जारी होते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से जो रिलीफ फंड्स जारी होते हैं, उसी कैटेगरी में आपको पेंशन भी आता है। तो यहाँ पर आपको हम बता दें कि पेंशन के अकाउंट को बैंक किसी भी तरीके से होल्ड नहीं करा सकती है। बहुत बार ऐसा देखा गया है कि बोरोवर यानी कि कर्जदार को इसकी जानकारी नहीं होती है और जब वो अपने अकाउंट को डिफ़ॉल्ट कर देते हैं, लोन को पेमेंट नहीं करते हैं, तो बैंक क्या करते हैं, उनके उस pension account को होल्ड कर देते हैं, फ्रीज कर देते हैं। उस pension account में पेंशन तो गवर्नमेंट की तरफ से आती है, लेकिन पैसे को आप इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। ऐसे कंडीशन में आप बैंकों के चक्कर लगाते रहते हैं, लेकिन बैंक आपका एक भी नहीं सुनता है और वह आपके ऊपर दबाव डालता है कि जब तक आप अपना ईएमआई शुरू नहीं करते हैं, जब तक आप अपना पैसा पूरा नहीं देते हैं, हम आपके पेंशन में से एक भी पैसा आपको इस्तेमाल करने के लिए नहीं देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको जानकारी नहीं होती है कि बैंक से कैसे लड़ें और इस समस्या के समाधान कैसे लें, किस प्रकार से समाधान करें। दोस्तों आपको लीगल नॉलेज नहीं होती है तो आपको समझ में नहीं आता है कि इस समस्या से कैसे लड़ें। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं करना है। अगर बैंक ने आपके pension account को यहाँ पे होल्ड कर दिया है, फ्रीज कर दिया है, तो आपको घबराना नहीं है, बिल्कुल नहीं घबराना है। आपको आर्टिकल के अंतर्गत अपने हाई कोर्ट में आपको एक स्टे ऑर्डर लाना है और वहाँ पे अपील करना है कि हमारा ये जो pension account है वो गवर्नमेंट रिलीफ फंड है, गवर्नमेंट की तरफ से एक प्रकार से सहायता राशि दी जाती है। तो जो सहायता राशि गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है, रिटायरमेंट के बाद जो पेंशन होता है उसको बैंक किसी भी तरीके से फ्रीज नहीं कर सकते हैं। ये आरबीआई का भी गाइडलाइंस है। आप आरबीआई के पोर्टल पे जा कर के विस्तार में इस तरीके का वेबसाइट पे जा कर के पढ़ सकते हैं। वहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि कौन-कौन से ऐसे फंड हैं जिनको कि बैंक नहीं ले सकता है, जो एग्जेम्प्टेड हैं, जिसमें छूट प्राप्त है। उसमें pension account और रिटायरमेंट के बाद जो गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी मिलती है उसका नाम सबसे ऊपर आएगा। साथ ही साथ इसमें आपके बेसिक नीड से भी संबंधित चीज़ें हैं। अगर आप आश्रित हैं अपने, अपने ही कमाई के ऊपर यानी पेंशन के ऊपर, तो ऐसे बहुत सारे फंड आपको गवर्नमेंट की तरफ से मिलते हैं। बैंक उसको फ्रीज या होल्ड नहीं कर सकते हैं। अगर बैंक इस प्रकार की मनमानी करते हैं तो आप बैंक के खिलाफ हाई कोर्ट में रिट फाइल करके इसको चैलेंज कर सकते हैं और वहां से इसको आप रिलीज करा सकते हैं। लेकिन आपको इसमें जानकारी नहीं होती है, बहुत सारे लोगों को लीगल जानकारियाँ नहीं होती हैं, ये आम बात है, इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो आप रिट के माध्यम से उस होल्ड किए हुए अकाउंट को रिलीज करा सकते हैं और आप उसमें से अपना पैसा निकाल करके बैंक को दे सकते हैं या तो सेटलमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसे लगी, आप हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर प्रदान करिएगा। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने पूरे परिवार का ध्यान ज़रूर रखिएगा। Thank you so much. जय हिंद दोस्तों।